Hello guys, welcome back to the channel. दोस्तों, क्रिप्टो मार्केट इतना ज़्यादा वॉलेटाइल है और उसी बीच के अंदर आए दिन हम एक्सचेंजेस की बैंक्रप्सी या एक्सचेंज कोई कोलैप्स कर रहा है, कोई अपनी सर्विसेज बंद कर रहा है, ये न्यूज़ हमें देखने को मिलती रहती है। लास्ट वीक यूएस के अंदर बिट्रेक्स नेम का एक एक्सचेंज जो है अपनी बैंक्रप्सी के लिए फाइल कर चुका है और आज के दिन न्यूज़ आ रही है कि हॉटबिट एक्सचेंज, जिसके बारे में हर कोई व्यक्ति जानता है और हमारे कुछ यूज़र का भी फंड हॉटबिट एक्सचेंज के ऊपर है, जिनका कमेंट भी मेरे पास काफ़ी टाइम से भी आ रहा है कि हम जो है अपनी मनी को विड्रॉ नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर जब अपडेट हमने आपको Telegram चैनल पर शेयर किया ना, तो काफ़ी लोगों ने यहाँ पर अपनी मनी जो कि हॉटबिट एक्सचेंज पर जो है होल्ड की हुई है, जब उसे विड्रॉ करने जा रहे हैं विड्रॉ नहीं हो रही है। इस वीडियो के अंदर हम सोल्यूशन देखेंगे, साथ ही में जानेंगे कि ऐसा क्या हो रहा है एक्सचेंजेस के साथ में कि आए दिन कोई ना कोई एक्सचेंज कोलैप्स हो रहा है या फिर बैंक्रप्सी के लिए फाइल कर देता है। दोस्तों, पहली चीज़ तो ध्यान रखिए कि अपनी जो क्रिप्टो है जिसे हम यहाँ पर लॉन्ग टर्म का विजन लेकर होल्ड कर रहे हैं, उसे एक्सचेंजेस पर तो बिल्कुल भी होल्ड ना करें। कोई भी एक्सचेंज का कुछ भी अता पता नहीं है कि कब वो यहाँ पर अपनी सर्विसेज बंद कर दे। एकदम से न्यूज़ आएगी कल के दिन हम उठे कि ये एक्सचेंज कोलैप्स हो रहा है, तो वहाँ पर क्या है कि हमें अपनी मनी को या अपनी क्रिप्टो को विड्रॉ करने का भी टाइम नहीं मिलता है। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि अगर आप क्रिप्टो को होल्ड कर रहे हो तो अपना एक सॉफ्टवेयर वॉलेट क्रिएट कर लीजिए, ट्रस्ट वॉलेट या मेटामास्क में। बट अगर आप और ज़्यादा सेफ्टी चाहते हैं तो एक हार्डवेयर वॉलेट ले सकते हैं, सेफपॉल या लेजर का। तो लेजर को भी लेकर मार्केट के अंदर अगर आप देखें तो पैनिक का माहौल क्रिएट हो रहा है कि लेजर में भी क्या है, हमारा जो फंड है उसे गवर्नमेंट एक्सेस कर सकती है। उसको लेकर हम आने वाले वक्त में वीडियो करेंगे। बट आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हॉटबिट के बारे में कि हॉटबिट के अंदर ऐसा क्या हुआ है जिसके चलते ये एक्सचेंज जो है यहाँ पर अपनी सर्विसेज को बंद कर रहा है। और दोस्तों, यही चीज़ें और भी एक्सचेंजेस के साथ जो है आने वाले वक्त में हमें देखने को मिल सकती है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हम जो है आ चुके हैं हॉटबिट के ऑफिशियल TWITTER- अकाउंट के ऊपर। एंड आज ही के दिन यहाँ पर रिसेंटली इनकी तरफ से एक ट्वीट आया है जिसके अंदर बात कर रहे हैं, last five year and four months the Hotbit team has been proud to participate in a wonderful crypto show with five million user. तो इतने यूजर इनके साथ ऑलरेडी यहाँ पर जो है कनेक्ट थे। However, it is with great regret that we have made the decision to stop all centralized exchange operations from 22nd May. UTC आप टाइम देख सकते हैं दोस्तों, 4 यूटीसी के आसपास टाइम दे रखा है, तो इसमें साढ़े पाँच घंटे का आप जो है और टाइम ऐड कर लीजिए इंडियन टाइमिंग के हिसाब से। We kindly ask all the users to withdraw their remaining fund assets before twenty first June. तो यहाँ पर ये चीज़ उन्होंने क्लियर मेंशन की है कि जो भी लोगों का फंड यहाँ पर इनके एक्सचेंज पर है, हॉटबिट के ऊपर है, वो 21 जून से पहले अपने फंड को विड्रॉ कर सकते हैं। बट यहाँ पर दोस्तों जब हम इनके एक्सचेंज पर जाते हैं, सो या अभी आप देखेंगे इनके जो है होम पेज के ऊपर भी ये आ चुका है कि इनकी जो सर्विसेज है वो ट्वेंटी सेकेंड यानी आज से यहाँ पर बंद होने वाली है। बट अगर हम यहाँ पर देखें ना दोस्तों रीज़न को लेकर, कि यहाँ पर अपनी सर्विसेज ही बंद क्यों कर रहे हैं। और यही दोस्तों जो प्रॉब्लम के बारे में हम बात करने वाले हैं, ये काफ़ी एक्सचेंजेस को अभी के टाइम पर फेस करने को मिल रही है। सो, यहाँ पर अगर आप देखें तो तीन रीज़न के बारे में बताया गया है कि तीन रीज़न है एक्सचेंज इनका जो बंद हो रहा है। सबसे पहले उन्होंने बात की है firstly the deterioration of the operating conditions. इन्होंने यहाँ पर जो अपनी सर्विसेज को बंद क्यों किया है, after the Hotbit management team was forced to suspend operations for several weeks due to the investigation in August 2022। दोस्तों यहाँ पर अभी से जो है लगभग सात आठ महीने पहले अगस्त 2022 के अंदर भी इनकी जो सर्विसेज हैं विड्रॉ डिपॉजिट की वो एक बार के लिए बंद हुई थी, जिसमें से कि चार पाँच दिनों तक लोग अपने अपने फंड को यहाँ पर लोग एक्सेस भी नहीं कर पा रहे थे उस टाइम पर। सो ये चीज़ें पहले भी इन्होंने फेस की है और इस प्रॉब्लम का रीज़न क्या है, the industry has experience एक series of crisis including the collapse of FTX bank crisis causing UST depeg, so result in continuous outflow of funds. तो देखिए यहाँ पर कुछ रीज़न बताए गए हैं, जैसे कि एफटीएक्स का कोलैप्स होना, और एफटीएक्स कोलैप्स होने के पीछे का देखिए एफटीएक्स एक्सचेंज के अंदर काफ़ी एक्सचेंजेस ने अपना यहाँ पर इन्वेस्ट किया हुआ, जिसमें से कि दोस्तों हॉटबिट का नंबर भी था और उसी के साथ यहाँ पर बैंक क्राइसिस जो कि रिसेंटली यूएस में हमें देखने को मिले हैं और उसी के साथ यूएसडीसी का डीपैग होना। तो इन सब के कारण क्या हो रहा है कि यूजर्स अपने फंड को सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस से विड्रॉ कर रहे हैं। तो यहाँ पर इन्होंने बात किया आउटफ्लो को लेकर। तो जब यहाँ पर लोग अपने फंड को सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पर होल्ड ही नहीं करेंगे तो सेंट्रलाइज एक्सचेंज यहाँ पर प्रॉफिट कैसे बनाएंगे, क्योंकि आज के दिन अगर हम Binance की भी बात करते हैं तो Binance प्रॉफिट कैसे बना रहा है, यहाँ पर ट्रेडिंग फी से बनाता है, और अगर लोगों का फंड इनके एक्सचेंज पर होल्ड रहेगा तो वहाँ पर भी वो जो है फंड को यूज़ कर सकते हैं। सो दोस्तों किसी भी एक्सचेंज के अंदर अगर ज़्यादा विड्रॉ होंगे, ज़्यादा आउटफ्लो होंगे, एक्सचेंज से पैसा ज़्यादा बाहर निकलेगा, विड्रॉ होगा ना, तो उस एक्सचेंज के लिए यहाँ पर क्या है कि ये प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। और यही चीज़ हमने हॉटबिट के साथ देखी, जैसे कि यहाँ पर ये मेंशन कर रहे हैं फर्स्ट रीज़न के अंदर। सेकेंडली इनका जो सेकेंड रीज़न है, the change in crypto industry trend. The successive collapse of the large centralized institutions led the industry to gradually in two ways, either embrace the regulations or become more decentralization. तो अगर आप देखें तो अभी के टाइम पर क्या है गाइस, रूल्स रेगुलेशंस को भी लेकर क्या है कि एक्सचेंजेस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पैनिक के अंदर है। अगर आप देखें तो यूएस के अंदर रिसेंटली जो बिट्रेक्स नेम के एक्सचेंज कोलैप्स हुआ है, जिसने यहाँ पर बैंक्रप्सी के लिए फाइल किया है, तो उनका भी मेजर रीजन था यहाँ पर रेगुलेशन को लेकर। दोस्तों कोई भी एक्सचेंज अगर बंद हो रहा है ना, इसके पीछे का मेजर रीजन ये होता है कि वो एक्सचेंज ने यहाँ पर उस पर्टिकुलर कंट्री के अंदर खुद को रजिस्टर नहीं किया होता। तो जब भी यहाँ पर एसईसी या जब भी इन्वेस्टिगेशन होती है उस एक्सचेंज के ऊपर, तो अगर ये यहाँ पर कंफर्म हो जाता है कि वो एक्सचेंज पहले से इस पर्टिकुलर जगह पर रजिस्टर नहीं है, तो वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में फंस जाता है। और यही चीज़ कुछ एक्सचेंजेस के साथ हमने देखी है। उसी के साथ the Hotbit team believes that centralized exchanges are becoming increasingly cumbersome with highly complex and interconnected business that are difficult to comply with, whether for compliance or decentralization, and are likely to meet long-term trends. So guys यहाँ पर ये चीज़ें क्लियर की जा रही है कि अभी के टाइम पर ना इन एक्सचेंजेस के लिए जो है अभी रेगुलेटरी जो फ्रेमवर्क क्रिएट हो रहे हैं इन सब के अंदर काम करना जो है यहाँ पर काफ़ी डिफिकल्ट होता जा रहा है। एंड थर्ड पॉइंट के अंदर बात कर रहे हैं, Hotbit has been characterized by providing a rich variety of assets and value added method. Hotbit was the first exchange to list numerous emerging assets including SHIB. तो ये कुछ यहाँ पर टोकन के नाम बता रहे हैं, जैसे कि शिबा इनु जो टोकन था सबसे पहले इन्होंने ही अपने एक्सचेंज पर लिस्ट किया था जब ये इनिशियल स्टेज के अंदर आया था, K S M G R I N जो भी ये टोकन बता रहे हैं। And was the first to offer staking services starting from Atom as well as the first to conduct DeFi mining business using Compound. तो ये फर्स्ट एक्सचेंज था जिसने कि यहाँ पर डीफाई की जो है सर्विसेज यहाँ पर प्रोवाइड की थी, कंपाउंड जो है आप इंटरेस्ट जो है अर्न कर सकते हैं। However, due to the industry uncertainty, various opportunity also contain many risks. Hotbit has also suffered numerous problems such as repeated cyber attacks and the exploitation of project defects by malicious users, resulting in significant losses. तो काफ़ी बार एक्सचेंज जो है दोस्तों यहाँ पर इसके ऊपर अटैक भी हुए हैं, जिसके कारण यूजर्स को भी काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ है। Therefore the Hotbit team believes that the operation model of supporting a diverse range of assets is unsustainable from a risk management standpoint. तो गाइज यहाँ पर ये कुछ रीज़न बताए गए हैं। एंड दोस्तों यहाँ पर काफ़ी यूजर्स के कमेंट आ रहे हैं कि हम अपनी मनी को विड्रॉ नहीं कर पा रहे हैं हॉटबिट से। तो यहाँ पर जैसे कि इन्होंने इस नोटिस में एक्सप्लेन किया है कि अभी आपके पास ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून तक का टाइम है, यानी एक महीने का टाइम है। इस एक महीने के अंदर आप अपनी जो मनी है उसको विड्रॉ कर सकते हैं। सो विड्रॉ किस प्रकार से करेंगे, तो दोस्तों यहाँ पर ना सबसे पहले तो आपको हॉटबिट की वेबसाइट पर आ जाना है। अगर आप विड्रॉ कर चुके हैं और अगर आपका विड्रॉ सक्सेसफुल हो चुका है तो बढ़िया बात है। अगर आपका विड्रॉ नहीं हो पा रहा है, अगर आपको वहाँ पर प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है ना, तो आपको सिंपल से वेबसाइट पर आना है। इधर दोस्तों आपको ऑप्शन मिलेगा अनाउंसमेंट एंड सपोर्ट का, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा राइट साइड में सबमिट ए रिक्वेस्ट। तो आप यहाँ पर अपनी जो रिक्वेस्ट है वो सबमिट करेंगे। कैसे करेंगे, ईमेल एड्रेस रिक्वेस्ट टाइप में आप डाल देंगे। अगर आपका विड्रॉ इशू आ रहा है, आपका कोई ट्रेड नहीं हो रहा, तो वो सब चीज़ें यहाँ पर आप मेंशन कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन में लिख देना है जो भी आपका प्रॉब्लम आ रहा है आपको एक्सचेंज पर। उसी के साथ यहाँ पर ट्रांजेक्शन आईडी मांगी जा रही है। अगर आपके पास ये सब नहीं है तो सिंपल सा आपको यहाँ पर नन लिख देना है। बाकी दोस्तों यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट डालने का ऑप्शन मिल रहा है, वो सब डाल के आपको सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर क्या है कि 24 से 48 आवर के अंदर इनकी टीम आपको कॉन्टैक्ट कर लेगी आपके मेल एड्रेस जिस पर भी आपने यहाँ पर इनसे कॉन्टैक्ट किया। बाकी दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखिए, अपनी मनी को एक्सचेंजेस पर होल्ड मत करो, क्योंकि कोई भी एक्सचेंज का कुछ भी नहीं पता कि कौन सा एक्सचेंज कब कोलैप्स कर जाए और आप अपनी मनी कब लूज कर जाओ। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।